Hello guys, welcome back to another new video. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, तो दोस्तों आप WhatsApp एप्लीकेशन में आप status लगाते हो तो आप status लगाने के बाद आपका फ़ोटो या आपका वीडियो एडिटिंग करके आप status लगाते हो, उसके बाद आप तभी आप वीडियो का क्वालिटी कम हो जाता है, ऑटोमेटिकली क्वालिटी कम हो जाता है। उसके बाद आपका वीडियो hd में नहीं दिखाई देता तो आगे वाले बंदे को, तो इस तरह से आपको प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों इस तरह इसमें आप देख सकते हो ए, ए मीडियम क्वालिटी का है और ए हाई क्वालिटी का है। तो दोस्तों आपको समझ में नहीं आएगा, तो मैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप hd में आप whatsapp status कैसे लगाना है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। तो मेरा कैमरा थोड़ा क्वालिटी कम है तो आपको इसमें समझ में नहीं आएगा, तो सिंपल सा ट्रिक है। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक ज़रूर देखना। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सो दोस्तों चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, तो अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। इसी तरह का आपको tricks and tips related video आपको इस चैनल में रेगुलर आपको मिलता रहता है। सो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों आप भी आप whatsapp status आप लगाते हो तो HD quality में आपका फ़ोटो या वीडियो आप अपलोड करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सिंपल सा ट्रिक है। तो दोस्तों चलिए वो ट्रिक क्या है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो दोस्तों वो एप्लीकेशन आपको कहाँ से डाउनलोड करना होगा और कैसे डाउनलोड करना होगा मैं आपको एंड में बता देता हूँ। तो बिना स्किप किए वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो तो गाइज़ आप एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद सिंपल से आपको उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना होगा। तो इंस्टॉल करने के बाद कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपल से आपको क्या करना होगा, आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करते जाना होगा, गेट it के ऊपर आप क्लिक करके गिव एक्वेस के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। तो इस तरह से क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा परमिशन मांगेगा, परमिशन को आपको अलाउ कर देना होगा। तो अलाउ करने के बाद अभी आपको लैंग्वेज चूज करने के लिए बोलेगा। तो दोस्तों मैं इंग्लिश ही रहने देता हूँ। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, स्टार्ट यूजिंग नाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। तो क्लिक करने के बाद आपके पास कितना वीडियो सभी आपको इधर से आपको ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आपको वीडियो आपको HD quality में आप करना चाहते हो तो इधर से आप कर सकते हो, नहीं तो आप फोटोज़ को आप HD quality में करना चाहते हो तो साइड में आपको फोटोज़ का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपल से आपको उसके ऊपर आप क्लिक करके इधर से आप फोटो भी आप सेलेक्ट करके HD quality में आप status लगा सकते हो। तो सिंपल सा मैं ये फोटोज़ मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, ऊपर वाला फर्स्ट वाला एक फ़ोटो लेता हूँ, तो उसके ऊपर आप क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद नीचे की साइड में आपको नेक्स्ट का एक बटन मिल जाएगा, सिंपल से आपको उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको इधर दो ऑप्शन मिलेगा। फर्स्ट में आप देख सकते हो कंप्रेस विथ वाटरमार्क, सेकंड में आपको दिखाई देगा कंप्रेस विदाउट वाटरमार्क। तो उसके ऊपर फर्स्ट में आप देख सकते हो इसमें आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, वीकली को एटी रुपीज़ और मंथली को वन सिक्सटी रुपीज़, और एक साल का लेना है तो आपको सात सौ पचास रुपये आपको सब्सक्रिप्शन लेना होगा। तो इसको नहीं लेना है तो आपको फ्री में आप करना चाहते हो तो आप कंप्रेशन विथ वाटरमार्क के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा, फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। तो इस तरह से आपको क्लिक करने के बाद आपको एक ऐड मिल जाएगा, ऐड को स्किप कर देना होगा। तो इधर से स्किप कर देते हैं। स्किप करने के बाद कुछ इस तरह से आपको ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप देख सकते हो शेयर का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपल से आपको उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको WhatsApp सेलेक्ट कर देना होगा। WhatsApp सेलेक्ट करने के बाद आपको माई status के ऊपर आप क्लिक करके इसको आप status लगा सकते हो। फोटो भी आप hd क्वालिटी में लगा सकते हो और वीडियो भी आप hd क्वालिटी में लगा सकते हो। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर देना होगा। तो ओपन करने के बाद ऊपर की साइड में आपको सर्च बार मिल जाएगा, सर्च बार के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको सर्च करना होगा pro status bye bye blur status, इस तरह से आपको टाइप करके आपको सर्च कर देना होगा। तो सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट में एक एप्लीकेशन मिल जाएगा, तो आप देख सकते हो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको नहीं मिल रहा है तो इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डायरेक्ट लिंक आपको Telegram में दे दूंगा, तो जाके वो Telegram पे इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट जाके Telegram चैनल ज्वाइन हो सकते हो। तो उधर से इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आप hd क्वालिटी में आप वीडियो status लगा सकते हो WhatsApp के अंदर। दोस्तों देखा ना कैसे आप WhatsApp में hd क्वालिटी में आप वीडियो कैसे लगाना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बता दिया हूँ। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप comment करके बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। तो अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। इसी तरह का आपको tricks and tips related video आपको इस चैनल में रेगुलर आपको मिलता रहता है। सो दोस्तों चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलता है, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।